हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि ListTile widget क्या होता है और उसे कैसे यूज़ करते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब समझते हैं हम ListTile widget को यूज़ कैसे करते हैं, पर उससे पहले हम ये समझते हैं हम ListTile widget को यूज़ क्यों करते हैं। तो चलते हैं अपने पावर पॉइंट पे और उसको डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं पावर पॉइंट पे। तो देखिए, अगर हम बहुत ही सिंपल टर्म्स में बात करें, आपको अगर कुछ इस टाइप का यूआई पार्ट कोड करना होता है तब हम यूज़ करते हैं अपने ListTile widget को। इसमें क्या होता है, देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे कोई आइकन शो होगा या इमेज शो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका टाइटल शो होगा और नीचे आपको यहाँ पे अपना सब टाइटल शो होगा। Then last में आपको कोई आइकन या टेक्स्ट यहाँ पे शो होगा। ये तो हो गया हमारे व्हाट्सएप का एग्जांपल। उसके बाद ये रहा हमारा जीमेल का एग्जांपल। इसमें क्या है, देखिए सबसे पहले तो हमारे यूजर का फर्स्ट वर्ड यहाँ पे आपको शो अप हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे उसका टाइटल है, then यहाँ पे उसका सब टाइटल है, then last में आपको आइकन और टेक्स्ट यहाँ पे शो हो रहा है। तो अगर हमें कुछ इस टाइप का यूआई पार्ट कोड करना है तो हम यूज़ करते हैं अपने ListTile widget. आप चाहो तो इसे मैनुअली भी कोड कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक रो बनानी होगी। रो क्यों बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ हमें एक विजिट्स को एक हॉरिजॉन्टल फैशन में अलाइन करना है। उसके बाद रो को आपको तीन पार्ट्स करने होंगे। पहला पार्ट तो हमारी इमेज स्टोर करने के लिए, दूसरा पार्ट आपको एक कॉलम बनाना होगा जिसमें पहले तो टाइटल then हमारा सब टाइटल, और लास्ट में आपको एक और पार्ट करना होगा जिसमें आप अपना कोई लास्ट में आइकन या टेक्स्ट यूज अप करोगे। ओके, उसके बाद आपको ये भी चेक रखना होगा अगर हमारा यहाँ पे कोई भी आइकन नहीं है तो जो हमारा कॉलम है ये हमारी पूरी स्पेस ले यहाँ से यहाँ तक की। ओके, और उसको जो भी हमारा टाइटल है और जो हमारा सब टाइटल है इन दोनों की टेक्स्ट स्टाइलिंग भी थोड़ी डिफरेंट होनी चाहिए। ये हमारा हल्का सा बोल्ड होना चाहिए ब्लैक कलर में, और ये हमारा हल्का सा font weight dot W three hundred या फोर हंड्रेड होना चाहिए, और इसका जो कलर है वो स्लाइटली इससे लो होना चाहिए जो हमारा टाइटल का कलर है। उसके बाद लास्ट में आपको यहाँ पे अपना आइकन या टेक्स्ट यूज कर सकते हो। तो अगर आपको ये सब मैनुअली कोड नहीं करना है तो हमारा ListTile widget एकदम परफेक्ट विजिट है इन सारे काम को होल्ड करने के लिए। ओके, इसमें हमें क्या करना होता है, देखिए जो आपको यहाँ पे सबसे पहले इमेज शो हो रही है ये आप पास कर दो लीडिंग प्रॉपर्टी के अंदर। उसके बाद जो आपका टाइटल है वो सिंपली Tile widget के अंदर पास कर दीजिए। उसके बाद जो आपका सब टाइटल है वो सब टाइटल विजिट के अंदर पास कर दीजिए। और लास्ट में ट्रेलिंग प्रॉपर्टी होती है उसमें आप अपना आइकन पास कर दीजिए या टेक्स्ट पास ऑन कर दीजिए। ओके, और इसमें और भी properties मिलती है। मान लीजिए हमारी लिस्ट थी और इसके ऊपर हम जब क्लिक करें तो कोई फंक्शन परफॉर्म होना चाहिए, तो उसके लिए हमें ऑन टैप फंक्शन मिलता है, उसमें हम जो भी कोड लिखेंगे वो कोड हमारा ऑपरेट होगा। उसके बाद हम चाहें तो इस लिस्ट का कलर भी सेट कर सकते हैं जो हमारा टाइल कलर होता है। ओके, तो अब चलते हैं अपने वीएस कोड में और देखते हैं इसको कैसे कोड करते हैं। तो चलते हैं अपने वीएस कोड पे। चलिए तो आप समझते हैं इसके कोडिंग पार्ट को। तो ListTile यूज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे टाइप करना होगा ListTile. उसके अंदर जो हमारी सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है वो होती है लीडिंग प्रॉपर्टी, जो आपको एकदम ListTile के स्टार्ट में शो कराना है। तो इसको करते हैं अनकमेंट then save. तो यहाँ पे आपको अपनी इमेज शो हो जाएगी, ये देखिए। ओके, तो इसके अंदर हमने क्या यूज किया, अपना सर्कल अवतार विजिट और उसके अंदर अपनी बैकग्राउंड इमेज पास ऑन कर दी। उसके बाद जो हमारी टाइटल और सबटाइटल प्रॉपर्टी होती है उसको करते हैं अनकमेंट। तो टाइटल आपका ऊपर शो होता है और सबटाइटल नीचे, और इन दोनों के टेक्स्ट स्टाइल में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो इसको करते हैं अनकमेंट then save. तो यहाँ पे आपको ये शो हो जाएगा। और अगर आपको लास्ट में भी कोई आइकन यूज करना है तो सिंपली आप ट्रेलिंग के अंदर वो आइकन या टेक्स्ट पास ऑन कर दीजिए, तो आपको एकदम वो लास्ट में दिखेगा अपनी ListTile के, ये देखिए। ओके, उसके बाद अगर आपको इस टाइल का कोई कलर चेंज करना है तो Tile कलर प्रॉपर्टी होती है, उसको आप सेट कर दीजिए, तो यहाँ पे आपका टाइल का कलर ऑरेंज हो जाएगा जो भी आपने सेट किया होगा। तो इसको वापस से कमेंट आउट और करते हैं सेव।
देन हमें ListTile में एक और प्रॉपर्टी मिलती है जो कि हमें ऑन टैप प्रॉपर्टी, मतलब अगर हम इस Tile के ऊपर क्लिक करें तो क्या ऑपरेशन परफॉर्म होना चाहिए। तो हमने क्या किया, सिंपली कंसोल में देखेंगे कि टैब प्रिंट होना चाहिए, तो इसको सेव करते हैं। अब हम अगर अपनी Tile के ऊपर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ कंसोल में नीचे टैब शो अप हो जाएगा। तो इस Tile के ऊपर प्रेस करते हैं, ये देखिए नीचे आपको कंसोल में दिख रहा है टैब। तो यहाँ पे आप कोई भी फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं और इसके ऊपर आप ऐसे टैब रहेंगे तो ये रही हमारी इतनी बड़ी ListTile. ओके, तो अगर हम इस वीडियो को रैपअप करें कि ListTile को हम कैसे यूज़ करते हैं, सिंपली आप ListTile widget टाइप करिए और उसके अंदर जो भी विजेट आपको स्टार्टिंग में दिखाना है ListTile को, उसको आप लीडिंग प्रॉपर्टी के अंदर पास कर दिया, देन टाइटल में अपना टेक्स्ट और उसके बाद जो आपका डिस्क्रिप्शन है वो आप सबटाइटल widget के अंदर पास ऑन कर दीजिए। और अगर आपको लास्ट में कोई भी आइकन या टेक्स्ट शो अप कराना है तो उसकी ट्रेलिंग प्रॉपर्टी में पास ऑन कर दीजिए। और अगर हम इस ListTile के ऊपर क्लिक करें तो हमारा कोई फंक्शन परफॉर्म होना चाहिए तो सिंपली ऑन टैप फंक्शन के अंदर आप पास ऑन कर दीजिए। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आएगी। बाकी मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see ya friends, till then be safe and keep learning.